जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैंने 2600 मैथ करवा दी है। जब मैंने किताब कराई volume number one, volume number two, इसमें चौंसठ सेट 2600 मैथ के ही हैं। मैं उनको जो वॉल्यूम नंबर वन का हमने कराया हुआ है उस वीडियो में थंबनेल लगाकर वीडियो को हम अपलोड कर रहे हैं, जिससे कि आप प्रॉपर सीख सकें। आपको हम थोड़ा सा बता भी देते हैं तेजी के साथ। देखिए, जैसे आप 2600 मैथ का पहला सेट लगा रहे होंगे, सेट में जो हमारे सॉल्यूशन होंगे वो इसी सीरियल से रहेंगे। सॉल्यूशन का सीरियल यही रहेगा, बट जो ये नंबरिंग का सीरियल है ये नहीं, so, मतलब क्वेश्चन यही रहेगा, बस ये नंबरिंग नहीं रहेंगी। नंबरिंग आगे पीछे की रहेंगी तो उससे मैटर नहीं है, आपको क्वेश्चन के सारे सीरियल से प्रॉपर मिल जाएगा। मैं डेली दो वीडियो यूट्यूब में अपलोड कर दूंगा जिससे आप सीख सकें। ठीक है, तो सेशन को एंजॉय कीजिए।
हेलो एंड वेलकम, मैं यानी प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। जी हां दोस्तों, आज सेट नंबर 24 पढ़ेंगे। 13 जनवरी 2021 का पेपर rrb ntpc. निरंतर पढ़ाते जा रहे हैं और आप स्वयं से भी अभ्यास करते रहिए। इस किताब में 8 सेट बचे हैं, उन्हें भी धीरे-धीरे करके कराया जाएगा क्योंकि आज ये 24वां हो जाएगा। पहला ही क्वेश्चन प्यारा सा क्वेश्चन है, समझेंगे। कहता है 1000 लड़के और 600 लड़कियां एक परीक्षा में भाग लेते हैं। यदि 40% लड़के और 35% लड़कियां उत्तीर्ण हुई तो परीक्षा में अनुत्तीर्ण उम्मीद उम्मीदवारों की कुल संख्या का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। सेम क्वेश्चन सेम पैटर्न से कल रात में भी क्वेश्चन कराया गया था, जैसा कि जो लोग पढ़ रहे हैं इस किताब का सॉल्यूशन रात में पढ़ाया जाता है और इसमें भी ऐसा ही क्वेश्चन परसेंटेज में था। जी हां, 1000 लड़के 600 लड़कियों, इनका रेशियो ले लो तो आप कहोगे बॉयज एंड गर्ल्स का जो रेशियो होगा वो फाइव इज टू थ्री होगा। बोलो हाँ, 5 और 3 का अनुपात। एक परीक्षा में भाग लेते हैं, यदि 40% लड़के और 35% लड़कियां उत्तीर्ण हैं तो अनुत्तीर्ण वाला पूछा गया। अगर 40% लड़के उत्तीर्ण हैं तो अनुत्तीर्ण लड़के होंगे 60% और 35% बालिकाएं उत्तीर्ण हैं तो अनुत्तीर्ण पैंसठ परसेंट होंगे। अब हमसे कहा गया ओवरऑल प्रतिशत बताइए लगभग में। मैं आपसे कहना चाहता हूं इनमें से सबसे छोटा लेते हैं, इनमें से सबसे छोटा क्या है? साठ। इससे ये कितना ज्यादा है? पांच ज्यादा है। ये साठ है, इससे कितना ज्यादा? पांच। एक का पांच तो तीन का पंद्रह ज्यादा, एक का पांच तो तीन का पंद्रह ज्यादा। बोलो हाँ, एक का पांच तो तीन का पंद्रह ज्यादा। सीधी सी बात है, कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, तो पांच तीन आठ से भाग दोगे तो ये वन पॉइंट समथिंग में जाएगा, तो इकसठ पॉइंट समथिंग में आंसर। अब आपकी नजर ऑप्शन में जाओ तो इकसठ पॉइंट समथिंग में एक ही ऑप्शन है जो कि ऑप्शंस नंबर सी। तो बच्चों भाग आग देने में थोड़ा सा दिमाग लगाया करो, ये नहीं कि जूझे जाओ। साफ साफ दिख रहा है कि इकसठ से समथिंग में जाएगा, बासठ भी नहीं पहुंच रहा है, तो आंसर हमारा यही होगा। कैसा लगा? चले प्यार से पढ़ेंगे, भर भर के क्लासेस चालू हो चुकी हैं, याद रखें मंडे टू सैटरडे आपको भर भर के क्लासेस मिलेंगी। हाँ, उसमें भी एक आध दिन अगर बीच में गैप हो जाए तो ये मान के चलो वीक में पांच दिन प्रॉपर क्लासेस मिलेंगी। इंसान है ना, मशीन नहीं है। यदि प्रत्येक दस सेंटीमीटर भुजा वाले दो घनों के सिरों को जोड़कर एक घनाभ बनाया जाता है, प्यारे दोस्तों एक घनाभ बनाया जाता है, ये एक घन है और एक घन ये, दोनों घनों के सिरों को जोड़ दो और एक घनाभ बनाया जाए तो देखा जाए इसका जो L होगा वो बीस हो जाएगा, B हमारा दस हो जाएगा और H भी हमारा दस हो जाएगा, H भी हमारा दस हो जाएगा। यदि प्रत्येक दस सेंटीमीटर भुजा वाले दो घनों के सिरों को जोड़कर एक घनाभ बनाया जाता है तो इस घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी टोटल सरफेस एरिया यानी टू एल बी बी एच और एच एल का खेला है, टू ऐसे एल बी बीस दस से दो सौ, बी और ये, ये सौ हो गया, एच और एल, एच और एल दो सौ, तो ये पांच सौ दूना हजार, पांच सौ दूना हजार, इसका आंसर थाउजेंड हो जाएगा। The right answer of this question guys one thousand centimetre square, क्योंकि एरिया है और अगर कभी आयतन हो तो वो क्यूबिक रहता है। चलिए, जैसे ये क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है आठवें वाले में, बहुत अच्छे समझेंगे और प्यार से जानेंगे, हर चीज को बताएंगे। एक बच्चा पूछ रहा है डिजिटल बोर्ड पंद्रह दिन बाद आएगा, हमने ऑर्डर बहुत दिन पहले कर दिया था।
लेकिन नहीं आया। थोड़ा सा किस्मत भी साथ नहीं देती मेरी कभी-कभी इन सब चीजों में। इस पे हम अलग से चर्चा कर लेंगे, अभी पढ़ाई पर फोकस कर लीजिए। जी हाँ, क्योंकि जब अभी कोई डिजिटल बोर्ड बोलता है ना, मुझे खुद दुख होता है, समझ गए। अभी पढ़ाई करते हैं, इस पे चर्चा हम अलग से एक वीडियो में कर देते हैं, उसको पढ़ लेना। 500 व्यक्ति एक घनाकार तालाब में डुबकी लगा रहे हैं जो 80 मीटर लंबा और 50 मीटर चौड़ा है। यदि एक व्यक्ति द्वारा विस्थापित पानी का औसत आयतन 0.04 मीटर स्क्वायर है तो तालाब के जल के स्तर में हुई वृद्धि ज्ञात कीजिए। मासूम से दोस्तों, यहां सिर्फ दोनों का आयतन बराबर करना है। देखो यहां पर मिस्टेक कहां पर है वो समझो। 0.04 मीटर स्क्वायर नहीं होगा, मीटर क्यूब होगा, क्योंकि इसे हम आयतन बोल रहे हैं यानी वॉल्यूम, तो आयतन में क्यूबिक रहता है, ये बात माइंड में रखना। तो किताब छापने में गलतियां होती हैं। एक 500 व्यक्ति, तो 500 व्यक्ति और पर व्यक्ति इतना आयतन यानी 0.04। प्यारे दोस्तों एल बी एच, तो एल हमें दिया गया है 80, बी दिया गया है 50, एच चाहिए, इसे कैलकुलेट करो। कहते हैं 50 से ये 10 बार में गया, दशमलव हटाओ, नीचे दो ठो जीरो लगाओ, तो एच बराबर आ गया 40 अपॉन 8000। बोलो हाँ। अब ये चीज हमारी मीटर में है बच्चों, सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लो तो 40 गुणे 100 अपॉन 8000, मतलब 4000 अपॉन 8000 यानी 0.5, यानी 0.5 सेंटीमीटर में आंसर आएगा। तो इसकी जो ऊंचाई होगी प्यारे दोस्तों वह 0.5 सेंटीमीटर होगी, 0.5 सेंटीमीटर होगी। चलिए आठवें के बाद नौवां, नौवां नहीं अठारहवां नंबर, क्योंकि नंबरिंग आप जानते हो सेट है, इसमें आगे पीछे क्वेश्चंस आई हुई है। चलिए प्यार से पढ़ेंगे, मोहब्बत से सीखेंगे सभी लोग। जी हां दोस्तों, सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा। जी हां दोस्तों बिल्कुल। हेलो मेरे भाई अतुल जी। यदि x बराबर a sin theta, b बराबर tan tan, b tan theta उठाकर इसमें रख दो। जब उठाकर रख दोगे तो a स्क्वायर ऐसे आया, बोलो हाँ, a स्क्वायर ऐसे आया, नीचे x स्क्वायर, तो नीचे देखो a स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, माइनस का बी स्क्वायर ऐसे। अब y की वैल्यू तो b square tan square theta, तो b square tan square theta. मेरे प्यारे दोस्तों बहुत अच्छे समझना, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर काटो, बी स्क्वायर से बी, ये वैल्यू ऊपर जाएगी तो ये वैल्यू हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर थीटा, ये ऊपर जाएगा तो टेन का कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा। दोस्तों देखा ये जाए इसकी मान वन आ जाएगा। The right answer of this question guys, cosec square theta minus cot square theta, जो कि वन होता है। अठारह के बाद इक्कीस नंबर सीखेगा इंडिया हमारे साथ बहुत अच्छे से। चलिए दिनेश कुमार मीना जी, बिल्कुल आपकी बात हमने समझ ली, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो पढ़ते रहिए, अभी मुस्कुराते रहिए और सारे फॉर्म भी भरिए। हमेशा याद रखिए, जैसे ये बच्चा कह रहा है, मेरा मानना बिल्कुल इस बच्चे का भी कहना सही है, क्योंकि इसने सिर्फ जीवन में group d का ही फॉर्म भरा, बिल्कुल सही है। पर मेरे प्यारे दोस्त, मैं हर वीडियो में बहुत दिनों से चिल्ला रहा हूं, एक साल से, कि बच्चा कई सारे फॉर्म भरो, जिस चीज को तुम चाहोगे वो तुरंत नहीं मिलती। हमेशा याद रखो उसमें समय लगता है। अब railway एग्जाम नहीं करा रहा है, पर बाकी तो एग्जाम हो रहे हैं। एसएससी अपने एग्जाम करा रहा है, अरे उसके फॉर्म भरो, mts, CHSL, SSC जीडी का भी है, ठीक है, समझ गए ना। अब railway नहीं करा पा रहा है, पर बाकी तो एग्जाम है, उनमें नौकरियां लोगों की लग रही हैं। ये बात हकीकत है और इसको मानना पड़ेगा। रिजल्ट भी आ रहा है और ज्वाइनिंग भी आ रही है लोगों की। मेरे मासूम से दोस्तों, हमेशा याद रखो, जो सिलेबस आप पढ़ रहे हो, जो मैथ मैं पढ़ाता हूं, वो सभी एग्जाम में आता है। और दस बारह फॉर्म भरोगे तो जल्दी सिलेक्शन होगा, एक ही फॉर्म भर के तैयारी करोगे तो कष्ट तो जीवन में होना ही होना है। आप मुझे देख लो, मैं अपना ही एग्जाम्पल देता हूं। क्या मैं यूट्यूब में एक किताब पढ़ाता हूं? बस यहीं से आप अंदाजा लगा लीजिए। क्या मैं एक किताब पढ़ाता हूं? बस मैं हर कई किताबें, आप जाके देखिए बहुत सारी किताबें, वैसे आपको बहुत सारे एग्जाम देने हैं। समझदार के लिए सारा काफी, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। नीचे गई दी गई तालिका चालीस छात्रों वाली एक क्लास में विशेष आयु वर्ग के छात्रों की संख्या को दर्शाती है। छात्रों की माध्य आयु ज्ञात कीजिए। आयु वर्ष पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और छात्रों की संख्या तीन, आठ, दस, दस, पांच, चार। हमसे क्या चाहिए? तो इसमें एक तरीके से हमें माध्य चाहिए। तो इसका नियम क्या होता है, पन-, ये आप भी जानते हो कि sigma F X upon sigma F, इसको सॉल्व करते हैं मासूम से दोस्तों। पंद्रह त्याय पैंतालीस, बोलो हाँ, पंद्रह त्याय पैंतालीस, सोलह अट्ठे कितना, एक सौ अट्ठाईस, सत्रह दस से एक सौ सत्तर, अठारह दस से एक सौ अस्सी, उन्नीस पंजा पिचानवे, बीस चौका अस्सी। और नीचे भाग किससे देना है, तो ऑलरेडी चालीस छात्र बोल रहा है तो चालीस से ही भाग देना होगा। ऊपर वाली वैल्यू को जोड़िए मगर प्यार से, तो देखा यह जाए जीरो पांच आठ पांच तेरह, मतलब पांच पांच दस आठ, लास्ट में आठ एक हासिल, नौ आठ सत्रह, सत्रह आठ पच्चीस, पच्चीस और सात, पच्चीस और सात बत्तीस, तैतीस चौंतीस, चौंतीस चार अड़तीस एक उनतालीस, तीन हासिल, एक दो तीन, छह सौ अट्ठानवे बटा चालीस। प्यारे दोस्तों, हम जानते हैं कि सत्रह चौको अड़सठ, मतलब सत्रह पॉइंट समथिंग में आंसर आएगा। कौन सा ऑप्शन है? एक ही ऑप्शन है, सत्रह पॉइंट फोर फाइव। आप इतना देखिए, सत्रह चौकू अड़सठ ऐसे। तो प्यार से सीखिए, मोहब्बत से, और याद रहे कई सारे फॉर्म भरोगे, एक दिन जरूर सफलता मिलेगी। किसी एक चीज पे डिपेंड कोई ना रहे। मैं इतनी मैथ क्यों पढ़ा रहा हूं, जिससे आप सभी एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सके। चलिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चीजों को सीखते रहिए सभी लोग अच्छे से। बाईस नंबर क्वेश्चन सभी लोग सीखिए, सभी लोग सीखिए। बाईस नंबर क्वेश्चन, तीन संख्याओं की वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो छह, नौ, बारह और पंद्रह से पूर्णतः विभाज्य होगी। इसमें आप हाईटेक वर्जन को समझिए। छह, नौ, बारह, पंद्रह से विभाज्य, पहली संख्या नौ सौ पच्चीस है, दूसरी ट्रिपल नाइन है, तरीका समझिए, तीसरी आठ सौ पिचानवे है, चौथी नौ सौ है। प्यारे दोस्तों, छह नौ पंद्रह आपको बहुत हाईटेक तरीके से कॉन्सेप्ट सिखाए गए हैं, आप उन कॉन्सेप्ट को फॉलो करो। मैं आपसे कहना चाहता हूं, आप देखो ये बारह लिखा है जो कि चार का मल्टीपल, अंतिम दो अंक चार से विभाजित होने चाहिए। क्या इनके अंतिम दो अंक चार से विभाजित हैं? नहीं, तो सीधे आंसर ये हो गया, मुद्दा ही खत्म। ऐसे सीखना होता है, समझदार लोगों समझो मगर प्यार से। भाई चार से डिविजिबिलिटी क्या होती है? अंतिम दो अंक चार से विभाजित। अब इन तीन के नहीं तो ये सेकंडों में आंसर पेपर में करके आ जाओगे। जिनको एलसीएम एचसीएफ नहीं आता तो यूथ से पढ़ो, जो हमने पढ़ाया railway वाला, ठीक है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन पढ़िए मगर प्यार से।
प्यारे दोस्तों, निरंतर पढ़िए और चीजों को सीखिए। देखिए, फोकस करते हैं, ये अच्छी बात है, पर बहुत से एग्जाम हो रहे हैं, अगर हम सबको टारगेट करेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी। मैं आपको सही बता रहा हूं, ठीक है। सी में डी पैरेलल है बीसी के, यदि एडी बराबर एक्स, दी गई आकृति में डी पैरेलल में इस आकृति को बना लूं। कहता है दी गई आकृति में डी पैरेलल है बीसी के, मतलब डीई पैरेलल है बीसी के। कहता है एडी बराबर एक्स, एडी बराबर एक्स, बीडी बराबर एक्स माइनस टू, एई बराबर एक्स प्लस टू और ईसी बराबर एक्स माइनस वन। दोस्तों बीच बीच में नेट जा रहा है, डरिए नहीं, हम रुक जाएंगे। हमें दिखता है क्योंकि सर्वर चल रहा होता है यहां से भी। तो दी गई आकृति में डी पैरेलल है बीसी के, एडी डीबी ये हमने सब भर दिया। हमने आपको पढ़ाया था थेल्स थ्योरम। थेल्स थ्योरम में बताया था कि अगर ये दोनों पैरेलल हैं, जिस रेशियो से ये दोनों भुजाएं होंगी उसी रेशियो से ये होंगी, बस और कुछ नहीं करना है। यानी x plus two upon x minus one बराबर x upon x minus two, गुणा कर दो। जब गुणा करोगे तो x square minus four, x square minus का x आया। हैप्पी बर्थडे, x बराबर चार इज द राइट आंसर. इस क्वेश्चन का आंसर चार आएगा। बोलो हाँ, बोलो हाँ। तो प्यार से पढ़िए, हमारे साथ पढ़िए। चलिए तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते भी रहिए। क्वेश्चन नंबर 26 के बाद 27 नंबर, 27 नंबर क्वेश्चन हर एक व्यक्ति जानेगा और सीखेगा। 27 नंबर क्वेश्चन कहता है यदि ए कार ए कार बी से दुगनी तेज है और कार बी कार सी से तिगनी तेज है, यानी ए बी सी का रेशियो हमें देखा गया, कार सी की स्पीड एक तो बी की तिगनी, और बी से ए दुगना है तो तीन दूना छह। भाषा को समझिए। अब हमसे कहता है क्या, कार सी 60 मिनट में तय की गई दूरी को तय करने में बी द्वारा कितना समय लगेगा। इसके द्वारा 60 मिनट लगते हैं तो इसके द्वारा कितना। आप एक चीज समझो, स्पीड इंटू टाइम डिस्टेंस, तो 60 वन जा 60, बोलो हाँ, तो 60 डिस्टेंस हो गई, और यहां पर भी उतनी ही दूरी चलनी है, तो 60 में 3 का भाग दोगे 20, क्योंकि इन दोनों का गुणा भी 60 होना चाहिए, इन दोनों का भी, क्योंकि दोनों केस में डिस्टेंस सेम होनी चाहिए। बोलो हाँ। अरे भैया स्पीड इंटू टाइम, तो 60 ये हुआ डिस्टेंस, स्पीड इंटू टाइम, तो एक यहां 60 में, अब ये नहीं कहना कि एक बराबर 60 के तो 3 बराबर 180 ना, ये स्पीड का रेशियो है, ये टाइम है। अभी इसकी स्पीड एक है और ये 60 मिनट में तय करता है तो 60 दूरी तय की, और कह रहा है उतनी दूरी जब गति 3 हो तो सीधी सी बात है, तो 3 का 60 में भाग दो, 20 मिनट में तय करेगा, यानी इसका आंसर 20 मिनट आएगा। आशा है समझ गए। जो मासूम से बच्चे हैं वो समझे ये स्पीड को 3x और ये ऐसे कि 3x स्पीड टी टाइम में तय होती है और x स्पीड में 60, x से x गया, अब t बराबर 20, वो ऐसे समझ सकते हैं क्योंकि मासूम से बच्चे हैं। दोस्तों आपको हम बता देते हैं बहुत अच्छी बात, जो बच्चे अभी तक ntpc cbt 2 की तैयारी कर रहे हैं और इस किताब को नहीं लगा रहे हैं, वो स्वयं एक दिन जिम्मेदार होंगे। याद रहे, जो पेपर होता है ntpc cbt 2 का, वो एसएससी के ही पैटर्न पे ही होना है। ये माइंड में अभी से सेट कर लो और इस किताब को बनाओ लेटेस्ट अपडेटेड। सबसे बड़ी बात, latest updated as well as bilingual, और साथ ही साथ advance maths स्पेशल के भी हम लेक्चर देते हैं, साथ ही साथ हम थ्योरी के भी लेक्चर देते हैं, और हर एक लेवल को रात को 9 बजे जुड़िए, और अगर आपकी इच्छा है तो बाय भी कर सकते हो। ये कोर्स नाम मात्र के शुल्क में है, जैसा कि आप जानते हो, ठीक है। तो इस किताब को लगाना चालू करो, मैं बार-बार बता रहा हूं, अन्यथा पछताओगे एक दिन। क्यों? इस किताब को लगा डालने के बाद, मतलब जो हमारा कोर्स डिजाइन है उसको कर डालने के बाद आप सारे एग्जाम दे सकते हो। जो तुम्हारी श्रद्धा है, जाओ पेपर दे के आओ, चिल मार के, कोनो क्वेश्चन इधर से उधर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मैंने इतनी किताबें पढ़ाई हैं तो मुझे मालूम है कि किस लेवल का और कहां-कहां के क्वेश्चन आए हैं। लोगों के तरीके नहीं कि कछु नहीं पढ़ाया और ज्ञान दे दिया, ठीक है। आप देखो कितनी किताबें पढ़ाई हैं तो हमें अंदाजा भी, ऐसे नहीं।
जैसे ये क्वेश्चन है हाइट एंड डिस्टेंस का, ट्रेडिशनल क्वेश्चन है। कहता है 12 मीटर ऊंचा एक पेड़ हवा से टूटकर इस प्रकार जमीन पर गिरता है कि इसका शीर्ष सिरा जमीन को स्पर्श करता है। मासूम से दोस्तों डायग्राम चलो ऐसे ही बना ले जैसे इसमें दिया गया है, फिलहाल तो इजी कर दिया है क्योंकि डायग्राम दिया गया है। चलो जैसे है वैसे हम चुपचाप पहले बना ही लेते हैं, वरना ये सब लिखने की जरूरत नहीं थी। ये प्यारे दोस्तों दिया गया है, कहता 12 मीटर ऊंचा एक पेड़ हवा से टूटकर इस प्रकार जमीन पर गिरता है कि इसका शीर्ष जमीन को स्पर्श करता है, जमीन के साथ 60 डिग्री का कोण बनाता है। पेड़ हवा की वजह से जमीन में, फिलहाल डायग्राम नहीं देना चाहिए था, उन्होंने दिया, बहुत अच्छी बात है। अब हम आते हैं प्रकाश हाईटेक मेथड में। सभी जानते हैं कि 60 के साथ जब 90 होता है तो Prakash sir 1 रूट थ्री और 2 का रेशियो लेते हैं। माना जाए यही दो जो आपके सामने है वो यही दो होगा। क्यों? क्योंकि ये चीज जो गिरी है वो यही कट के गिरी है, तो दो ये तो दो ये, ये पूरा का योग टू प्लस रूट थ्री यूनिट पेड़ की लंबाई यानी 12 के बराबर। अगर मैं एक यूनिट की बात करूं तो इधर प्लस है तो उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। सर हम नहीं मानेंगे तो ऐसा कर लो, टू माइनस रूट थ्री का इत्थे गुणा कर लो, टू माइनस रूट थ्री का इत्थे, दो का स्क्वायर चार माइनस तीन एक आएगा, ऐसा भी कर सकते हो। अब हमसे कह रहा है कि भैया ऊंचाई बता दो, मतलब ये वाली कहां से टूटा, तो रूट थ्री का इत्थे रूट थ्री का उत्थे गुणा करो, बारह दूनी चौबीस रूट थ्री, तो यानी चौबीस रूट थ्री और माइनस का छत्तीस, तो चौबीस रूट थ्री माइनस छत्तीस is the right answer of this question. चौबीस रूट थ्री माइनस छत्तीस इस क्वेश्चन का आंसर होगा। 28 के बाद 29 नंबर क्वेश्चन लगाएंगे। चलिए प्यारे दोस्तों, बढ़िया से पढ़ेंगे, चीजों को समझेंगे, हर एक चीज को सिखाया जाता है मोहब्बत से, प्यार से। बस पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चीजों को सीखते रहिए। बाकी अंत में चर्चाएं, अभी सब पढ़ाई पर कर लेते हैं क्योंकि इसके बाद भी क्लास है, रह जाएंगे क्वेश्चन, इसलिए थोड़ा स्पीड लाते हैं। एलसीएम चाहिए, 2 4 8 10 का एलसीएम आप विचार करो तो आप कहोगे सर 120 होता है।
कितना? 120। क्या 40 नहीं होता? 40 भी होता है, क्योंकि 2 4 8 10 लिखा है, 2 से 40 भी जाएगा, 4 से भी जाएगा, 8 से भी और 10 से भी। तो इसका एलसीएम 40 ले लो, तो ऊपर 2 4 8 10 का एलसीएम 40 होगा। पहले बोलो हाँ। नीचे का एचसीएफ, एचसीएफ में सबसे छोटा देखो 3 है, नीचे का सबसे छोटा 3 है और 3 का मल्टीपल 9 15 21, तो 3 इसका एचसीएफ होगा। सिंपल सा क्वेश्चन 40/3। ये क्वेश्चन देखिए, कुछ क्वेश्चन होते हैं जो हमेशा नए आते हैं, उनमें से ये क्वेश्चन शामिल है। ऐसे क्वेश्चन को वही लोग लगाएंगे जो निरंतर पढ़ रहे हैं, भाषा पढ़ना जानते हैं। क्या एक संख्या का एक चौथाई, कोई संख्या है x, उसका एक चौथाई यानी x by four, दूसरी संख्या के तीन बटा आठ के बराबर है, तो तीन बटा आठ वाई के बराबर है, तो कह सकते हैं x अपॉन वाई बराबर तीन बटा दो। पहले बोलो हाँ। यदि पहली संख्या में 30 जोड़ा जाए, पहली संख्या x है उसमें 30 जोड़ा जाए, जोड़ा जाता तो दूसरी संख्या के 6 गुने के बराबर, 6 गुना यानी दूसरी संख्या सिक्स वाई के बराबर। अब इसको सॉल्व करना है तो ये 3 है तो इसे तीन ए मान लो, ये 2 है तो इसे दो ए मान लो, रख दो यहां पर तीन ए प्लस तीस, छह दूनी बारह ए यानी, यानी नाइन ए बराबर तीस के, नाइन ए बराबर तीस के। हमसे कह रहा पहली संख्या, पहली संख्या थ्री ए है तो इसमें किसको भाग देके थ्री ए बन जाए तो 3 का भाग दोगे तो 10, यानी पहली संख्या थ्री ए बराबर 10 होगी। आशा है ये क्वेश्चन बस वही बच्चे बना सकते हैं जो भाषा पढ़ते हैं, वो भी आराम से। चलिए 10 इज द राइट आंसर. एक बच्चा कह रहा है मैथ समझ में नहीं आता, क्या करूं? जब बिल्कुल ही मैथ नहीं समझ में आता तो ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करो। जो आसपास पड़ोस के टीचर हैं उनके पास जाओगे, अपना कीमती समय दोगे, आपको मैथ ऑटोमेटिक समझ में आना चालू होगी। मैं नहीं कह रहा हूं कि मेरे से, ठीक है, जिन बच्चों को बिल्कुल ही नहीं आता वो उनका कष्ट सिर्फ ऑफलाइन का टीचर ही दूर कर सकता है। यही सत्य है और इसको जानो। क्यों? डायरेक्ट वो बच्चा टीचर से इंटरेक्ट होगा, वहां पर बैठे टीचर से, और अपने कष्टों को जब बताएगा तो टीचर उसे अच्छा और डेली उसको डांटेगा तो वो बच्चा पढ़ना भी चालू कर देता है। जैसे ये क्वेश्चन का मान बताइए, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ऊपर वाली सीरीज में देखो तो 0.868 कॉमन है, तो पॉइंट एट सिक्स एट कॉमन है, और जो ब्रैकेट में देख रहे होगे वो पॉइंट टू थ्री सेवन ऐसे एज वेल एज पॉइंट सेवन सिक्स थ्री ऐसे अपॉन नीचे आ जाओगे पॉइंट सेवन ऐसे ले लो, पॉइंट नाइन थ्री सिक्स ऐसे और साथ ही साथ पॉइंट जीरो सिक्स फोर ऐसे। मैं आपसे कहना चाहता हूं, मैं आपसे कहना चाहता हूं इसको जोड़ोगे तो एक आएगा, इसको जोड़ोगे एक आएगा, काट दो। अब इसको सॉल्व करना है, दशमलव हटाओ यहां तो दो जीरो आ जाएंगे, आठ छह आठ बटा सात सौ। देखिए ज्यादा काटने के चक्कर में पड़ोगे तो पछताओगे, सीधे सात से भाग दो। सात का पाड़ा आता है चौरासी, बारह सत्ते चौरासी, सात चौक अट्ठाईस, तो एक सौ चौबीस बार में सात से गया, सौ से भाग दोगे वन पॉइंट टू फोर। इसका राइट आंसर वन पॉइंट टू फोर आएगा, आएगा, आएगा। चलिए बहुत प्यार से बताता हुआ ये मासूम सा टीचर। चलिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और चीजों को सीखिए। प्यारे दोस्तों निरंतर पढ़िए, धीरे धीरे सीखिए, बहुत कुछ प्रॉपर पढ़ाया जाता है। यूथ कंपटीशन टाइम से एनटीपीसी सीबीटी कब से कराओगे? प्यारे दोस्तों अभी पहले ये सेट करा रहे हैं, फिर उसके बाद देखेंगे, अभी धैर्य रखो। एक कॉलेज में यदि लड़कों की संख्या का पंद्रह परसेंट लड़कियों की संख्या के एक तिहाई के बराबर है। दोस्तों लड़कों की संख्या का पंद्रह परसेंट, बात को समझो, लड़कों की संख्या माना एक्स है, यह भी क्वेश्चन भाषा का है, पंद्रह परसेंट लड़कियों की संख्या के एक तिहाई के बराबर है। देखिए मैं बार बार कहता हूं क्वेश्चन को पढ़ना सीखो। लड़कों की संख्या का पंद्रह परसेंट, लड़कियों की संख्या का एक तिहाई, तो कॉलेज में लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात सिंपल सा हो गया, क्योंकि इससे ये बीस बार में जाता है, बोलो हाँ, और सॉरी ना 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 बीस बार में इससे नहीं जाता, इससे ये तीन बार में और ये बीस बार में, क्योंकि पांच से ये तीन बार में, पांच से ये बीस बार में, तो x अपॉन वाई बराबर बीस का उधर गुणा तीन त्रिका नौ, तो x अपॉन वाई बराबर बीस बटा नौ आंसर आएगा। चलिए तो ये इसका आंसर हो गया। सभी लोग सेट पे फोकस करो, ठीक है, अपने कष्टों को अंत में चर्चा करो, अभी फोकस इस पे। बीस बटा नौ Is the right answer. Ravi ने एक बैंक से 8% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से ऋण लिया। 5 वर्ष के बाद उसे उस अवधि के लिए ब्याज के रूप में 6400 का भुगतान करना पड़ा। रवि द्वारा उधार लिया गया मूलधन। प्यारे दोस्तों, हमेशा याद रखिए, एक साल में 8% ब्याज तो 5 साल में 40%। यही 40% की वैल्यू 6400 के बराबर है। ये बात आप माइंड में बैठा लो, क्योंकि एक साल में वह इंटरेस्ट 8% देता है, 4 साल में 40% देगा और वह ब्याज के रूप में 6400 दे रहा है। हमसे कह रहा है मूलधन यानी 100% बता दो। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या अगर मैं इसमें 160 का गुणा करूं, 16 चौकू चौसठ, ऐसे जीरो जीरो टू जीरो, तो बस 160 का गुणा कर लो, 160 तीन दो ठो जीरो, 16,000 is the right answer. The right answer of this question guys 16,000। तो 40 का आंसर 16,000 आएगा। 46 नंबर क्वेश्चन पढ़िए मगर प्यार से, बहुत अच्छे सिखाएंगे, हर चीज बताएंगे, धैर्य रखिए और प्यार से सीखिए। यदि अल्फा और बीटा बहुपद f f of x k x square plus four x plus four के एक ऐसे शून्यक हैं कि अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर बराबर 24, तो के का धनात्मक मान क्या है। ये एक कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, इसको समझना पड़ेगा, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, समझो। प्यारे दोस्तों, एफ ऑफ एक्स बराबर के x square four x plus four, बोलो हाँ। के ऐसे शून्यक हैं कि अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर बराबर 24, अल्फा स्क्वायर बीटा बरा, स्क्वायर बराबर 24, तो के का मान पूछा गया है। प्यारे दोस्तों, हर चीज को सीखेंगे मोहब्बत से कि अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर होता है alpha square beta square plus two alpha beta, yes या नो। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर बराबर दिस वन होता है। इस पोर्शन की वैल्यू आपके सामने क्या है, 24 है। अल्फा प्लस बीटा कैसे, इससे निकाल लो। अल्फा प्लस बीटा माइनस का फोर बाई के आएगा, दिख रहा होगा, और अल्फा इंटू बीटा जो कि चार बटा के आएगा, उठा के रख दो। जब यहां रखोगे तो चार का स्क्वायर सोलह बटा के स्क्वायर हो जाएगा और चौबीस चार दूना आठ बाई के हो जाएगा। इस इक्वेशन को समझना, दो आठ से भाग दो, दो बटा के स्क्वायर, दो बटा के स्क्वायर, आठ त्रिका चौबीस और ये आठ, ये वन बाई के हो गया। प्यारे दोस्तों ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी और इसको सॉल्व करने पे ही आंसर आएगा। फिर भी हम इसको सॉल्व नहीं कर रहे हैं, हम वाया ऑप्शन सी करने की कोशिश करते हैं। फिलहाल वाया ऑप्शन में ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा हो जाएगा क्योंकि ऑप्शन नंबर चार सही है, पहला नहीं, ना दूसरा ना तीसरा, सीधे चौथा सही है। तो फिर आप क्वाड्रेटिक बनाना और सॉल्व करना, फिर भी वाया ऑप्शंस करने की हिम्मत कर रहा हूं मैं। जैसे पहला में लिखा है k बराबर तीन बटा चार, दोस्तों दो ऐसे तीन बटा चार तो तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह बराबर तीन प्लस वन बाई के तीन बटा चार, यानी ये आप खुद देखो ये सोलह दूनी बत्तीस बटा नौ आ गया, बत्तीस बटा नौ कटता नहीं, नौ चार तेरह, मतलब ये L H S R H S नहीं है, गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन एक बटा तीन उल्टा कर दो तो दो तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, तीन और ये तीन, L H S R H S बराबर नहीं है, अट्ठारह नौ के बराबर नहीं होता। सी वाला ऑप्शन चार बटा तीन उल्टा कर दो नौ बटा सोलह हो गया और तीन बटा चार, अट्ठारह बटा सोलह जिसे समाज नौ बटा आठ कह सकता है, यहां बारह, यहां बारह तीन पंद्रह, पंद्रह बटा चार ये भी नहीं, मतलब options number D is the right answer. दो बटा तीन रखा है तो दो ऐसे, दो बटा तीन, दो का स्क्वायर चार, तीन का नौ, और इधर आओगे तीन ऐसे, दो बटा तीन तो तीन बटा दो। आप देखो दो से दो बार में गया साढ़े चार और ये भी साढ़े चार, अर्थात इसका डी ऑप्शन सही है। याद रहे ये थोड़ा सा बड़ा हुआ, पर मैं आपसे कहना चाहता हूं, मैं आपसे कहना चाहता हूं क्या कि इससे ज्यादा आप शॉर्टकट लगा सकते हो। कैसे? क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करके। एक बच्चा बार-बार मैसेज कर रहा है कि मैथ को बेटर कैसे करूं, आपकी क्लास तीन दिन से देख रहा हूं, कुछ टिप्स दीजिए सर मैथ को बेटर करने के लिए। हमने बहुत टिप्स दे रखी है, ठीक है देवता, ये किताब रखी है, इस किताब को सॉल्व करो, ठीक है। railway एंड की तैयारी अगर कर रहे हो तो इस किताब को सॉल्व करो और वहां जाके हमारे सॉल्यूशन देखो कैसे पढ़ाया है, इससे बड़ी टिप्स नहीं है, और जाके खुद ही देखो, उसको पढ़ोगे तो आगे बढ़ोगे। और इसके बारे में हम कई अलग से वीडियो बना चुके हैं, समझ गए। अब पढ़ाने दो और पढ़ते रहो, ठीक है। एक कमेंट को बार-बार मत करो मेरे भाई, सारा फोकस पढ़ाई पर। रात को नौ बजे स्पेशल क्लास होती है, उसको करो और अच्छे से पढ़ो।
एक बच्चा दो बटा तीन आंसर बता रहा है, दो बटा तीन ही होगा आंसर, ठीक है, दो बटा तीन ही होगा, दो का स्क्वायर चार और तीन ऊपर, तो ये नौ बटा चार तो साढ़े चार और ये भी साढ़े चार, L H S R H S के बराबर। छियालीस के बाद अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, पढ़िए मगर प्यार से, सीखिए और प्यार से, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। group d की ही तैयारी के लिए हमने बताया है बच्चा, आपको अलग अलग से वीडियो बना बना के उन वीडियो को देखो। हर वीक में एक बार जरूर बताता हूं कि कैसे अच्छी तैयारी करें, क्योंकि बहुत से बच्चे हमें अभी नहीं जानते, ठीक है। फॉर्म करोड़ों ने भरा हुआ है और पूरी की पूरी किताब पढ़ा के कॉन्सेप्चुअल बैठा हुआ हूं। एक दूसरे की ओर चलने वाली दो रेलगाड़ियां एक ही समय में 250 किलोमीटर की दूरी पर स्थित दो स्टेशनों से चलना शुरू करती है। रेलगाड़ी किसी एक स्टेशन से 130 किलोमीटर दूर किसी स्थान पर एक दूसरे को मिलती है। उनकी चालों का अनुपात ज्ञात कीजिए, उनकी चालों का अनुपात ज्ञात कीजिए। मैं आपसे कहना चाहता हूं, प्यार से सीखिए कैसे। ये दो रेलगाड़ी है, मतलब ये दो स्टेशन है जिनके बीच की दूरी 250 किलोमीटर, और कह रहा है एक स्थान से 130 किलोमीटर की दूरी पहली वाली और दूसरी तो बाय डिफॉल्ट 120, यही ना, एक दूसरे से मिलती उनकी चालों का अनुपात। देखो कितना प्यार से, जो डिस्टेंस का रेशियो है वो 130 और 120, 0 0 काट दो। हम जानते हैं कि जो स्पीड होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस, मतलब स्पीड का भी रेशियो 13 और 12। जी हां, पहले की स्पीड 13 की होगी और दूसरे की 12 की। ये फर्जी क्वेश्चन हो गया मोहब्बत वाला। 50 नंबर क्वेश्चन, 8000 की धनराशि 5% वार्षिक ब्याज की दर से 2 वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज, ब्याज गणना वार्षिक तौर पर होती है, तो ज्ञात कीजिए। राशि कितनी है? 8000 है। पहले बोलो हाँ। 5% 2 साल के लिए, तो आप हमारा सीआई पढ़े होगे यूथ का, 5% परसेंटेज 2 जीरो गए 400 आया, फिर 5% परसेंटेज से 2 जीरो गया पांच चौको बीस यानी 2 आया, 2 साल यानी टू इज टू वन, ये 800 ये 20, 820 इज द राइट आंसर। जी हां दोस्तों, 820 is the right answer of this question. तो 50 का आंसर 820 हो जाएगा। 57 नंबर क्वेश्चन, जी हां, बढ़िया से लगाइए, मोहब्बत से पाइए। चलिए तो ठोको लाइक, बोलो हां।
कहता है if the mean of the following data is 15 then find the value of k. If the mean of the following data is 15 then find the value of k. बात को समझो मगर प्यार से। कैसे? प्यार से। X अपॉन, देखो मीन निकाला है, सेम पैटर्न का क्वेश्चन थोड़ी देर पहले भी आया कि sigma f of x upon sigma f हमें सॉल्व करना है। तो f ऑफ x पांच गुणे छह तीस होता है, दस गुणे के यानी टेन के होता है, पंद्रह गुणे छह पंद्रह छक्के नब्बे होता है, बीस दस से दो सौ होता है और पच्चीस गुणे पांच एक सौ पच्चीस होता है। अपॉन सिग्मा एफ नीचे सभी वैल्यू को जोड़ दो, नीचे सभी वैल्यू को, तो छह दूनी बारह, बारह दस बाईस, बाईस पांच सत्ताईस, मतलब नीचे जब जोड़ोगे तो सत्ताईस प्लस के हमें यहां पर दिया गया है कि इसका जो मीन है वो पंद्रह है। बस अब आपको धैर्यपूर्वक याद रखना है, ये एक सौ बीस होता है, ये तीन सौ बीस, भाई एक सौ बीस और दो सौ, तीन सौ बीस, चार सौ बीस और पच्चीस, चार सौ पैंतालीस प्लस टेन के, पंद्रह का गुणा पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, दस हासिल तीस, चार सौ पांच और पंद्रह के। मासूम से दोस्तों बढ़िया से पढ़िए, इसका अंतर चालीस आ गया, इसका अंतर पांच के आ गया, यानी के बराबर आठ। The right answer of this question k is equal to eight आएगा, k is equal to eight आएगा। जी हां, सत्तावन के बाद साठ नंबर क्वेश्चन आ गया। बढ़िया से पढ़िए, प्यार से सीखिए और चीजों को जानिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। दोस्तों थोड़ा सेशन को शेयर एयर करिए, अभी आठ सेट बाकी है, सपोर्ट मिलेगा तो ये पूरी किताब हो जाएगी जैसा आप जानते हैं। कहता है ए और बी किसी परियोजना को दस दिन में पूर्ण कर सकते हैं, यानी ए और B can do a piece of work in ten days. बोलो हाँ। बी और सी बीस दिनों में, बी और सी किसी कार्य को बीस दिनों में पूरा कर सकते हैं और सी और ए तीस दिनों में किसी कार्य को पूरा कर सकते हैं।
यदि ए, बी और सी एक साथ मिलकर काम करते तो वह परियोजना को कितने दिन में पूर्ण कर लेंगे? प्यारे दोस्तों, कितने दिन में पूर्ण कर लेंगे ए बी सी? दोस्तों बहुत अच्छे से समझो, 10 20 30 जो कि 60 आया, यहां कार्य क्षमता 6, यहां 3 और यहां 2 हो गई। देखा जाए 6 3 9 2 11, 6 3 9 2 11 हो गया, बोलो हाँ। पर यहां पर जब जोड़ा तो 2 बार ए, 2 बार बी, 2 बार सी की कार्य क्षमता 11। अगर मैं ए बी सी की कार्य क्षमता देखूं तो 11 में 2 का भाग दोगे 5.5। हमसे कह रहा है ये 60 कराना है तो 5.5 का मतलब 11/2 से भाग, यानी 120/11, यही उत्तर हमारा। The right answer of this question, question 120/11 आएगा। प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है x का वह मान ज्ञात कीजिए जो इस व्यंजक को मान को पूर्ण वर्ग बना दे। मैं आपको बड़े सिंपल वे में सिखाऊंगा, आपको कोई मेहनत नहीं करनी होगी, बस लिखना पड़ेगा, वरना डायरेक्ट कह दें कि ऑप्शन ए सही तो आपको कष्ट हो जाएगा। आप जब मैं लिख रहा हूं तब आपको समझ में आएगा। क्या ये चीज लिखने में कोई गड़बड़ है? 12.95 तो दो बार लिखा हुआ है, प्लस यहां दो, यहां भी छोड़ दो, ऐसे प्लस लिखा, अंत में लिखा है 0.03 होल स्क्वायर। मैं आपसे कहना चाहता हूं, आपने कभी a plus B का होल स्क्वायर देखा होगा? A square plus B square plus का टू ए बी, तो टू ट्वेल्व पॉइंट नाइन फाइव और इंटू पॉइंट जीरो थ्री। अब ये चीज आपने देखी है और यहां क्वेश्चन में जो बीच वाली वैल्यू दी गई है वो 12.95 दी गई है, साथ में x दी गई है। तो आप देखो बस इन दोनों का गुणा ही x होगा, क्योंकि ये तो ऑलरेडी है। तो x बराबर 0.06। कैसा लगा 61 नंबर क्वेश्चन? चलिए 63 नंबर क्वेश्चन को पढ़ेंगे बड़ी मोहब्बत से। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चीजों को सीखते रहिए। प्यारे दोस्तों, सारा फोकस तैयारी में करेंगे तो जल्दी ही सफलता मिलेगी, फिर उसके बाद दुनिया मोह माया में आप ग्रसित होंगे। तो अभी आप उसको त्याग कर धैर्यपूर्वक पढ़िए, ऐसा माना जाता है। जी हां, ये वो समय है जिस समय आप बन सकते हो, बाकी आप स्वयं समझदार हैं।
ए और बी के वे मान ज्ञात करें जिनके लिए समीकरण निकाय के अनंत सॉल्यूशन होंगे। अनंत मतलब इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। ये तभी होते हैं जब A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two हो, तभी इसके इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होते हैं, क्योंकि यानी वह एक ही इक्वेशन होगी। ठीक है, माना यह जाएगा कि आप देखो टू अपॉन फोर लिख दो, माइनस माइनस कट जाएगा, ए माइनस फोर ऐसे, तो नीचे ए माइनस वन और यहां टू बी प्लस वन और टू, पांच बी माइनस वन। ये चीज दो इक्वेशन को देखकर आप लिख सकते हो। अब यहां सॉल्व मत करो, फिलहाल तो सॉल्व करना बहुत आसान है, आप यहीं से खेल सकते हो और सॉल्व भी कर सकते हो। भाई सर कैसे सॉल्व कर लें? अरे आप देखो ये टू ए हो गया, ये फोर ए तो टू ए बचा, ये माइनस का टू ए, ये चार चक्कू सोलह, तो सोलह ये हुआ, इधर आया चौदह हो गया, ए, ए बराबर सात आया। आप खुद डिसाइड करो क्या नहीं आया सात ए बराबर, खुद ही डिसाइड करो। अरे मेरे भाई ये टू ए हुआ, बोलो हाँ, ये फोर ए तो इधर टू ए बचा, ये माइनस का टू ए, चार चक्कू सोलह माइनस का तो इधर आएगा तो प्लस का सोलह, सोलह में से दो गया चौदह, तो ए बराबर सात आया। तो ऑप्शंस नंबर ए और ऑप्शंस नंबर बी, बस यही दो में से कोई आंसर, क्योंकि इन्हीं में ए बराबर सात, तो अब बी बराबर वन, तो बी बराबर वन रख लो, तो दो एक तीन, तो ये तीन हुआ, और पांच में से एक गया चार हुआ, तो तीन बटा चार, बट यहां दो बटा चार है, यानी एक बटा दो है, तो ऑप्शंस नंबर बी सही होगा, यहां बी बराबर तीन होगा। सर कैसे? तीन दूना छह एक सात, ऊपर सात हुआ, पांच त्याय पंद्रह में से एक गया चौदह, सात बटा चौदह, दो बटा चार, यानी एक बटा दो का रेशियो होगा। तो इसका राइट आंसर 63 का ऑप्शंस नंबर बी होगा। चलिए ये भी एक प्यारा क्वेश्चन है जो बच्चे नहीं जानते। रात को ये किताब का परसेंटेज पढ़ाया जा रहा है, 221 क्वेश्चन प्लस स्पेशल क्लास। रात को 9 बजे डेली पढ़िए, भर भर के सीखिए। अगर आप ntpc cbt 2 की तैयारी कर रहे हैं तो, तो जरूर जुड़िए और अच्छे से तैयारी को करिए, ठीक है, अन्यथा आप स्वयं जिम्मेदार होंगे एक दिन, ठीक है। मैं बताना पड़ता है भाई, जब तक बच्चे को बताएंगे नहीं तब तक बच्चा जानेगा नहीं कि हमें पढ़ना पड़ेगा लेटेस्ट अपडेटेड चीजों को, क्योंकि पेपर टीसीएस करा रही और ये पूरी किताब टीसीएस पर बेस्ड है, ठीक है। ऐसे नहीं सॉल्व हो जाना कि एक ही दिन में, धीरे धीरे धीरे। अब देखो धीरे धीरे करते करते क्या क्या पढ़ा दिया, उसका टाइम एंड वर्क पढ़ा दिया, पाइप एंड सिस्टम पढ़ा दिया, ठीक है, स्पीड टाइम डिस्टेंस पढ़ा दिया, ट्रेन पढ़ा दिया, बोट एंड स्ट्रीम पढ़ा दिया, परसेंटेज पढ़ा रहे हैं अर्थमेटिक में। बहुत जल्दी धीरे धीरे करके खत्म हो जाएगी 3 महीने के अंदर अर्थमेटिक। एडवांस तो एकदम खत्म कर देंगे।
यदि किसी गांव की जनसंख्या पांच वर्ष में एक लाख पचहत्तर हजार से बढ़कर दो लाख बासठ हजार पांच सौ हो जाती है तो जनसंख्या में प्रतिवर्ष होने वाली औसत प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए। यहां इस क्वेश्चन में औसत वृद्धि पूछा गया, यानी पहले एक लाख पचहत्तर हजार, दो लाख बासठ हजार, इसका अंतर करो यानी घटाओ। प्यारे दोस्तों घटाओगे जब तो घटाना तो पड़ेगा पड़ेगा। एक लाख पचहत्तर हजार से बढ़कर दो लाख बासठ हजार तो पांच सौ आएगा, पांच सौ तो ऐसे ही आएगा, पांच सौ। फिर बारह में से पांच गया तो सात आएगा, फिर पच्चीस में सत्रह गया आठ आएगा, सत्तासी हजार पांच सौ, सत्तासी हजार पांच सौ और बढ़कर हुई एक लाख पचहत्तर हजार से गुणा सौ। पर हमसे कह रहा है औसत बताओ प्रतिवर्ष, तो पांच से और भाग दे दो, एक दो तीन, एक दो तीन जीरो गए, तीन जीरो गए। प्यारे दोस्तों आप देखो पांच से भी ये जाएगा, सोलह पचे अस्सी, सोलह एक सत्रह, पिचासी हो गया, अब ये पच्चीस हो गया, पांच बार में एक ठो जीरो ये अभी भी रहा, ठीक है, सत्रह सौ पचास और इससे ये जाएगा पूरा का पूरा, दस percent is the right answer. तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा तो जनसंख्या में प्रतिवर्ष होने वाली औसतन प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए, तो एक सत्रह सौ पचास अपॉन एक सौ पचहत्तर, दस परसेंट की वृद्धि होगी। पांच से क्यों भाग दिया? क्योंकि पांच साल का बोला गया। पांच से क्यों भाग दिया? क्योंकि पांच साल का बोला गया। चलिए तो पढ़ते रहिए मोहब्बत से और चीजों को सीखिए। हर चीज सीखी जाएगी मगर प्यार से। जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा, बाकी मोह माया वाले लोग तो ग्रसित रहेंगे।
सत्तर नंबर क्वेश्चन, सत्तर नंबर क्वेश्चन देखो, root three minus one upon root three plus one, root three minus one upon root three plus one, root three plus one upon root three minus one और two minus root three upon two plus root three और two plus root three upon two minus root three. इस क्वेश्चन को हम लोग तेजी से करेंगे, उससे पहले आपको थोड़ी सी बात बताते हैं तो ज्यादा जल्दी कर लोगे। आप a plus B का होल स्क्वायर और a minus B का होल स्क्वायर जानते होंगे। कहता है two times a square plus b square होता है, a plus B का होल स्क्वायर होता है a plus B का whole square plus a minus B का whole square two times a square plus b square होता है। ये बात माइंड में आई। अब देखो यहां पर इसका गुणा करोगे तो ये रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर बनेगा, यहां करोगे तो ये रूट थ्री प्लस वन का बनेगा। देखा जाए ये इसी पैटर्न को फॉलो कर रहा है तो आप दो ऐसे लिख सकते हो, रूट थ्री का स्क्वायर तीन, वन का स्क्वायर वन, नीचे root three plus one, root three minus one, a minus b, a plus b या a plus b, a minus b, a square minus b, तो ये दो आ जाएगा। सिमिलरली यहां पर देखो तो टू माइनस रूट थ्री का whole square, two plus root three का, तो यही पैटर्न बनेगा। तो दो ऐसे लिखो, दो का स्क्वायर चार प्लस तीन, अब दो का स्क्वायर चार माइनस तीन तो नीचे एक आया, तो ये दो से दो गया, ये चार आया और सात दूनी चौदह यहां आया, अट्ठारह इज द राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वह अट्ठारह आएगा। क्या आएगा दोस्तों? अट्ठारह इज द राइट आंसर। बहुत आराम से चौबीस सेट होने वाले हैं। जो लोग सोचते थे कि कब होंगे खत्म कब, हमेशा याद रखो अगर आप धीरे धीरे पढ़ते चले जाते हो मालूम नहीं चला होगा चौबीस सेट हो गए, आटे बचे, कुछ दिन में किताब खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो धीरे धीरे हम पढ़ते जाएंगे, हर एक चीज हो जाती है। बहत्तर नंबर क्वेश्चन लगाइए, मगर प्यार से हर चीज को सीखेंगे, बहुत धैर्यपूर्वक, बहुत धैर्यपूर्वक, क्योंकि जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। आंसर इसका अट्ठारह आया, लोग दस दस बोल रहे हैं, ये अच्छा पहले वाले का बोल रहे होंगे, तो ये वाला समझ गए सभी लोग, बोलो हाँ।
चलिए तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हंसते भी रहिए। यदि टेन थीटा बराबर बारह बट्टा तेरह है तो two sine theta cos theta upon cos square theta minus sine square theta का मान ज्ञात कीजिए। दोस्तों चीजों को समझो, टेन थीटा बराबर बारह बटा तेरह है, बारह बटा तेरह, ये बारह है और ये तेरह है, ये आपको हाइपोटेनस निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है, कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। देखो two sine theta, sine theta क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, और कॉस थीटा बेस अपॉन, लंब बटा कर्ण आधार बटा कर्ण। तो perpendicular upon hypotenuse, base upon hypotenuse, नीचे लिखा है कॉस स्क्वायर थीटा यानी base square upon hypotenuse square, perpendicular square upon hypotenuse square, ये लिखा हुआ है। मैं आपसे कहना चाहता हूं ये दो बार एस था तो ये एस एस कट गया, बस पी बराबर बारह बी बराबर तेरह रखना है, तो दो गुणे बारह गुणे तेरह, नीचे तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, बारह का एक सौ चवालीस, तो पांच ही आएगा, दो गुणे बारह गुणे तेरह और नीचे पच्चीस आया। बोलो हाँ। ऑप्शंस देखो कोनो मिल ही रहा होगा, तो ऑप्शंस नंबर बी मुझे नजर आ रहा है, हो सकता है ए हो, ये भी है, खतरा बना रहता है। ये चौबीस गुणे तेरह फिलहाल ए ही लग रहा है अब तो, अपॉन पच्चीस, तेरह चक्कू बावन पांच हासिल, तेरह दूनी छब्बीस पांच इकतीस, तीन सौ बारह अपॉन पच्चीस इज द राइट आंसर. इस क्वेश्चन का आंसर तीन सौ बारह होगा, जी हां, अपॉन पच्चीस। बहत्तर के बाद तेजी से सब लोग आंसर दीजिए, ठीक है, और बाकी पढ़ाई पर फोकस कीजिए। स्वयं पर फोकस करोगे तो हमेशा आगे बढ़ोगे, जो दूसरों पे फोकस करेगा वो स्वयं जिम्मेदार होता है। मैं नहीं कह रहा हूं, यही सत्य है। लगता है छोटी छोटी चीजें को देखते हुए आप, जैसे आप आज हल्का निगेटिव हुए, धीरे धीरे करके और हल्के निगेटिव हुए, एकदम पूरे निगेटिव हो जाओगे। नहीं समझे? घर में पहले आप एक रुपए चोरी कर रहे थे तो घर वालों ने डांटा नहीं, कोई बात नहीं बच्चा एक चोरी कर रहा है, फिर दस चोरी करने आया, दस ही चोरी कर रहा है, फिर हजार चोरी करने लगा, फिर मालूम चला एक दिन मम्मी की चैने बेच आया। तो फिर क्यों? क्योंकि जब छोटी छोटी चोरी कर रहे थे घर वालों ने कहा छोटो बच्चा छोटा है कुछ नहीं करेगा, उसको आदत पड़ गई, उसकी रिक्वायरमेंट बढ़ गई, उसने बड़ा हाथ मार दिया। समझ गए? समझ गए एनबी भाई नाम लेके बता रहे, क्योंकि हमें बच्चों को समझाना होता है, वो समझदार है, समझेगा अपनी बात को, क्यों उसके लिए बोला गया।
एक दुकानदार ने एक वस्तु 3000 में खरीदी, यदि वह उस वस्तु पर को 3600 में बेचता है तो हो, उसे होने वाला प्रतिशत लगभग लाभ क्या है? 3000 के 3600 में तो 600 रुपए कमाया, 600 रुपए कमाया अपॉन 3000 और गुणे 100। अब होने वाला लगभग लाभ कोई जरूरत नहीं, पूरा एग्जैक्ट निकल आएगा। ये साफ साफ दिख रहा है कि इससे 2 और 10 सा 20% इज द राइट आंसर। तो 75 का आंसर क्या होगा? 20% होगा। 78 नंबर लगाइए और प्यार से सीखिए। हर चीज को विस्तार से पढ़ाया जाता है, विस्तार से पढ़ाया जाता है। 78 नंबर, किरण की किताब भी चालू कर दी है, जो लोग किरण पढ़ते हैं रात को 7 बजे वो भी चालू कर दिया है किरण की किताब, मतलब चार-चार लेक्चर अब देता हूं मैं। रमेश एक वस्तु को उसके वास्तविक मूल्य से 15% कम मूल्य पर खरीदता है। माना किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस 100 है या एमआरपी 100 है, कुछ भी, इससे 15% पे कम पे खरीदा, यानी 85 रुपए पे खरीदा, क्योंकि क्वेश्चन कह रहा है, और इसके वास्तविक मूल्य से 10% अधिक पर बेचा, तो 100 से 10% अधिक यानी 110 पे बेचा। कहता लगभग लाभ बताओ, दोनों का अंतर जो कि 25 आएगा और 85 गुणे 100 हो जाएगा। मासूम से दोस्तों ये 5/17 आ जाएगा, तो आप मोटा मोटा देखो 500/17, देखो ज्यादा कैलकुलेशन करोगे तो टाइम बर्बाद होगा। ये लगाओ सर कैसे, अगर ये चीज 510/17 होती तो 30% के पास पहुंच जाते कि नहीं पहुंच जाते? बोलो हाँ पहुंच जाते, क्योंकि 17 ते इक्यावन, पर ये 500 है तो उससे थोड़ा सा कम, तो इसको जब कैलकुलेट करोगे तो 29.41% आ जाएगा, मुद्दा खत्म। ये दिमाग, ये डिपेंड करता है आपके अभ्यास पर, और क्या, और चीजों को समझा भी जाता है। 78 के बाद 79 नंबर क्वेश्चन, सभी लोग करिए और आंसर बताइए। चलिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चीजों को सीखते रहिए। 79 नंबर क्वेश्चन।
दोस्तों दी गई श्रेणी का मान ज्ञात कीजिए। इस श्रेणी का मान ज्ञात करना है, बड़ी सिंपल सी श्रेणी है, इससे दो स्क्वायर कॉमन ले लो। ऐसा करने से ये एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर एंड सो ऑन, बाईस का स्क्वायर यानी ग्यारह का स्क्वायर हो जाएगा। जी हाँ, ग्यारह का स्क्वायर तक हो जाएगा। हम जानते हैं कि एक का स्क्वायर, दो का square and so on, N का स्क्वायर जो कि n by six, n plus one और टू एन प्लस वन होता है। बस n बराबर आपको ग्यारह रखना होगा, क्योंकि दो का स्क्वायर चार, ग्यारह बटा छह और ग्यारह एक बारह, बाईस और एक तेईस हो जाएगा। इसको कैलकुलेट करो, छह से ये दो बार में गया, ये हो गया कितना, छियालीस गुणे ग्यारह गुणे चार, छह चार दस और ये पांच गुणे बीस चौबीस, इसका आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर बीस चौबीस आएगा सेवेंटी नाइन का। दोस्तों बहुत प्यार से पढ़ा देता हूं, ऐसा मेरा खुद का मानना है। चलिए सर, इस मैथ का क्वेश्चन बैंक है। प्यारे दोस्तों ये किताब है, माना यह जाता है कि इस किताब को खरीद के पढ़ो। हम तो इसका पैसा ले ही नहीं रहे ना, हम तो जो बत्तीस सेट पढ़ा रहे हैं उसका तो पैसा, और ये भी नहीं कर रहे कि हम आपको कोई लिंक लिंक भेज रहे हैं कि भैया इससे बाय कर लो हमें कमाई हो जाए, समझ गए। जहां पर भी मिले ऑफलाइन ऑनलाइन, जहां तुम्हारी श्रद्धा है, इस किताब को खरीद के पढ़ लोगे। डेढ़ सौ रुपया किताब है और पेजेस हैं इसमें कितने, चार सौ बत्तीस, ठीक है। बत्तीस सेट आपके कंप्लीट हो जाएंगे। धीरे धीरे पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ठीक है। कहीं एक सौ तीस, कहीं एक सौ बीस, कहीं एक सौ चालीस, कहीं डेढ़ सौ, ऐसे ही मिलती है किताब। हमने भी खरीदी है, यही सत्य है, ठीक है। चलिए बयासी नंबर क्वेश्चन को पढ़ेंगे बहुत अच्छे से। सॉल्यूशन हम करा दे रहे हैं जिससे आपको बेनिफिट हो और चीजों को सीखो। अब इनकी पीडीएफ के चक्कर में पढ़ोगे परेशान होगे, कहीं नहीं मिलती पीडीएफ वीडीएफ, आपको सही बता रहे हैं, ठीक है। पीडीएफ ऐसे नहीं मिलती है, ये सब फोटो खींचे हुए क्वेश्चन है जो तुम्हारे सामने देख रहे हो, कहीं टेढ़ा कहीं मेढ़ा, ठीक है, सब हो जाता है फोटो में, पर तब भी क्वालिटी बढ़िया से फोटो खींचते हैं। कुछ क्वेश्चन में तो लगेगा कि टाइप किया हुआ, देखो लग नहीं रहा टाइप किया हुआ, तो कुछ में तो अच्छी फोटो, कुछ में किताब जैसी टेढ़ी हो गई तो वैसी खींचती है। वह छोटी छोटी संख्या ज्ञात करो जिसे पांच सौ अट्ठासी से गुणा करने पर प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग बन जाए। मैं आपको बताता हूं, पहले तो बताओ ये पांच सौ अट्ठासी क्या पूर्ण वर्ग है किसी का? नहीं। पहली बात, ऑप्शंस पे जाओ, पांच तीन दो चार। मैं आपसे बहुत प्यारी सी बात कर रहा हूं, अगर आपने समझ डाला लाइव झिंगा लाला, लाइव झिंगा लाला। एक चीज देखो, ये जो तरीका बता रहे हैं ये बेटर है, काम आएगा। अगर मैं इसमें पांच का गुणा करूं तो लास्ट में एक ही जीरो बनेगा। पर लोग कहते हैं कि जब भी कोई जैसे दस का स्क्वायर होता है तो लास्ट में सौ होता है, बीस का स्क्वायर तो मतलब लास्ट में दो दो जीरो होते हैं, पर इसका गुणा करने से सिर्फ एक ही जीरो बनेगा, मतलब नहीं होगा। चार ऑलरेडी दो का स्क्वायर होता है, तो इसका गुणा करने से कोई फायदा ही नहीं, क्योंकि ये परफेक्ट है ही नहीं। अब या तो तीन होगा या दो होगा, या तो तीन होगा या दो होगा। यहां पर भी आपको बहुत अच्छी सी नजर रखनी है। पहले तीन के लिए इसके अंकों का योग करो तो इक्कीस आया, तो ये ऑलरेडी तीन का मल्टीपल है, तीन का मल्टीपल है। और अगर मैं तीन का गुणा और कर दूं तो तीन का तो ये मल्टीपल था तीन का, तो अब ये परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगा, हो जाएगा। या ना भी हो तो फिर दो से करना, चेक करना पड़ेगा। चलो बातों को समझना, तो यहां पर इसका जब गुणा करोगे तो ये परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगा। सर नहीं, चेक करते हैं। आठ त्रिका चौबीस हासिल दो, चौबीस दो छब्बीस और सत्रह सौ चौसठ जो कि बयालीस का स्क्वायर होता है। बैटल ऑफ बक्सर सत्रह सौ चौसठ में हुआ था, बोलो हाँ, तो ये बयालीस का स्क्वायर हो गया। अब बच्चे क्या करते हैं, वो इसको 588 को ब्रेक करेंगे, तोड़ेंगे। क्या कि सर दो गुणे दो गुणे सात गुणे सात गुणे तीन होता है, ये वैल्यू होती है इसकी। अब यहां पेयर बनाना है तो तीन का गुणा कर लो, जी हाँ, तो फिर आपको ये मेहनत करनी पड़ेगी। हो सकता है आपको मेरा ये वाला तरीका नहीं समझ में आया तो इसके सारे फैक्टर करना, देखना कौन सा पेयर नहीं बन रहा है, तो तीन वाला नहीं बनना है इसलिए तीन का गुणा करेंगे, ठीक है। सीखना पड़ता है ऐसे क्वेश्चनों को। चलिए आकाश कुमार जी, सब किताबें पॉसिबल नहीं है, चार किताबें डेली पढ़ा रहा हूं, अब कह दो पांच भी पढ़ा दो, एक बार फोटो खींच के जब क्वेश्चन सेट करना तो एक डेढ़ घंटा तो इसी में लगता है, ठीक है। अभी पर डे चौदह घंटे मेहनत कर रहा हूं तब चार क्लासेस यूट्यूब पे ले पा रहा हूं, ठीक है, चौदह घंटे मेहनत। क्यों? पहले तो स्वयं क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, पहली बात, फिर फोटो खींचनी होती है, फिर ये पढ़ाना होता है, कितनी मेहनत होती है। आपको तो लगता है लॉलीपॉप है, आया टीचर पढ़ा दिया, ठीक है, समझे। जब किसी भिन्न के अंश में छह जोड़ा जाता है तो भिन्न का मान तीन चौथाई बढ़ जाता है। भिन्न का अंश ज्ञात कीजिए। प्यारे दोस्तों, भिन्न माना x और y है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, इसके अंश में 6 जोड़ा जाता है तो भिन्न का मान तीन चौथाई बढ़ जाता है। तीन चौथाई मतलब अपने आप में जो भिन्न था एक्स वाई फोर वो तो रहेगा ही रहेगा, और इसका तीन बाई तीन चौथाई, तीन बटा चार भिन्न का मान बढ़ जाता है, ये बोल रहा है। तो भिन्न का अंश ज्ञात कीजिए। मैं आपसे कहना चाहता हूं, सॉल्व कराऊंगा तो प्यार से ये वाई वाई ऐसे निपटा दो, क्योंकि नीचे का तो कट ही गया। चार तीन सात, सात एक्स बाई फोर हो गया, जो कि एक्स प्लस सिक्स के, चार एक्स सात एक्स यानी तीन एक्स, छह चौको चौबीस, एक्स बराबर आठ। तो भिन्न का जो अंश होगा वो आठ होगा। पिचासी का आंसर आठ आएगा। अब छियासी से नवासी तक जो डीआई है उसको प्यार से पढ़ेंगे। चलिए, आशा है ये डीआई आपको दिख रही होगी। एक बच्चा कह रहा है आप मंथली कितना कमाते हैं, आपने कितना रुपए दिया ये बताओ। ठीक है प्यारे दोस्त, आप स्वयं बताइए आपने कौन सा कोर्स बाय किया जिससे मैं करोड़पति बन गया, बताइए। ठीक है, अरे देवता समझ गए। मंथली ज्यादा वो कमाते जिनके वीडियो में लाखों व्यूज आ जाते हैं। आप देखो दो हजार, चार हजार, पांच हजार, सात हजार ऐसे, समझ गए। तो बस पढ़ते रहिए, जीवन कट रहा है और हम पढ़ा रहे हैं। कहता है एक विद्यालय के विभिन्न सेक्शनों में विद्यार्थियों की संख्या को दर्शाने वाले बार ग्राफ को देखें और प्रश्न का उत्तर देखें। निम्नलिखित में से किन दो सेक्शनों में विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात एक और तीन है? एक और तीन है। आप एक चीज देखो, जैसे ऑप्शन में देखते हो सेक्शन दो और पांच लिखा हुआ है, दो पे देखो तो वो तीस को टच कर रहा है, पांच को देखोगे तो सत्तर का, कभी एक और तीन का रेशियो नहीं बनेगा। सेक्शन बी को देखो, सेक्शन बी में तीन और एक, तीन और एक, तीन वाले को देखोगे तो वो बीस को टच कर रहा है, एक वाला साठ को, तो बीस और साठ का रेशियो एक और तीन होता है, यानी छियासी का जो आंसर होगा बच्चा वह क्या होगा? छियासी का आंसर, तो छियासी का आंसर बी होगा। ऑब्जर्वेशन क्वेश्चन है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तासी देखते हैं। निम्नलिखित में से किस सेक्शन में विद्यार्थियों की संख्या किसी अन्य सेक्शन की तुलना में ठीक दुगनी हो जाएगी? ऑप्शंस में जाके क्वेश्चन में देखो, ऑप्शन देखो तीन, ऑप्शन में तीन है, तीन में देखा है बीस, बाकी में देखो बीस का डबल चालीस होता है, तो पहले में साठ, तीस, फिर चालीस, तो पहला ही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा। सर ऐसा क्यों, आप खुद देखिए ना, एक सेकेंड। निम्न किस सेक्शन में विद्यार्थियों की संख्या किसी अन्य सेक्शन की तुलना में ठीक दुगनी हो? ओहो ना ना, ऑप्शन सतासी का ए नहीं होगा। क्यों? सतासी में बीस आ रहा है, वो किसी का दुगना नहीं है, वो तो सबसे छोटा ही है, तो सतासी का ए काट दो। सतासी का बी जाओ, बी वाले में चार नंबर चालीस को टच कर रहा है और चालीस तीन नंबर वाले का दुगना है। देखो तीन नंबर में बीस को टच कर रहा है, चार नंबर वाला चालीस, तो ऑप्शन नंबर बी होगा सत्तासी का। क्यों होगा? क्योंकि चार वाला चालीस है उसमें और तीन वाले में टच जो कर रहा है बीस, तो बीस का डबल चालीस। चलिए तो सत्तासी का आप समझ गए होंगे। अट्ठासी, तीन सर्वाधिक संख्या वाले सेक्शनों में छात्रों की संख्या और तीन सबसे कम संख्या वाले सेक्शनों में छात्रों की संख्या का अंतर ज्ञात कीजिए। तो सर्वाधिक आपको दिख रहा होगा एक साठ वाला, एक सत्तर को टच कर रहा है और एक पचास को, साठ, सत्तर और पचास, एक सौ अस्सी, साठ, सत्तर और पचास। अरे आप बड़े बड़े जो लाइनें टच कर रही है उनको देखो माइनस, फिर देखो दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर, दो नंबर तीस को, तीन नंबर बीस को, चार नंबर चालीस को, तो इनका योग नब्बे और तीन से भाग दे दो क्योंकि औसत चाहिए। एक सौ अस्सी में नब्बे गया तो नब्बे बटा तीन यानी तीस इज द राइट आंसर. फिर उसके बाद हमसे नवासी कहता है ग्राफ में प्रदर्शित सभी छह संख्याओं की तुलना करने पर किस सेक्शन में विद्यार्थियों की संख्या विद्यार्थियों की औसत संख्या से कितना। तो अभी हमने ये तीन जोड़े, तीन जोड़े, तो तीन ये एक सौ अस्सी नब्बे यानी दो सौ सत्तर हो गया, टोटल छह हो गया, भाग दो पैंतालीस आया। पैंतालीस के आसपास की वैल्यू देखो, क्योंकि हमसे कह रहा है पैंतालीस के आसपास औसत के पास, तो ऑप्शन में गए मतलब क्वेश्चन में, तो दो वाला तीस को टच कर रहा है, चार वाला चालीस को, तो पैंतालीस के पास आ गया, और छह, छह वाला पचास को, तो चालीस के पैंतालीस, चालीस और पचास के बीच में आता है, तो चार नंबर छह नंबर, चार नंबर छह नंबर एटी नाइन का जो ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा? Option number B, option number B, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी आएगा। जी हां दोस्तों, तो आशा है आपको समझ में आ गया होगा बहुत प्यार से।
ठीक है, तो चीजों को पढ़ते रहिए। अभी इसके 8 सेट बाकी हैं। हम आपको ये किताब पढ़ा रहे हैं। अगर आप cbt 2 की तैयारी कर रहे हो, रोज रात 9 बजे हमारे साथ पढ़िए और सीखिए। यहां कॉन्सेप्चुअल हर टाइप के क्वेश्चंस हर लेवल के सिखाए जा रहे हैं। cbt 2 as well as SSC के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो रात को 9 बजे पढ़िए, मोहब्बत से पढ़िए डेली। हाँ, संडे को छोड़कर, पर कभी-कभी संडे को भी हम क्लासेस ले लेते हैं। जो बच्चे एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, 12:30 से उनकी भी क्लास है। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हम पढ़ाते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत। हाँ, क्लास शेड्यूल कोशिश अब हमारी ये है कि डेली आपको पहले से ही प्रोवाइड कर दिया जाए। तो प्यारे दोस्तों, डेली प्रोवाइड करना चालू कर दिया है। अगर आप लोग हमारे TELEGRAM ग्रुप में नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाइए। TELEGRAM का लिंक कहां होगा, ये एक बड़ा मुद्दा है कि सर TELEGRAM का लिंक कहां पर है। डिस्क्रिप्शन में लिंक होता है पर आप देखते नहीं हो, फिर भी हम आपके सामने TELEGRAM का लिंक भेज दे रहे हैं। TELEGRAM में जुड़िए, शेड्यूल आपको प्रॉपर वहां मिलेगा, कब क्लास होगी कब नहीं होगी। बस पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो और एक नहीं कई सारे एग्जाम की तैयारी करते रहो। जय हिंद, जय भारत।